हेलो फ्रेंड्स, आज हम बच्चों का फेवरेट स्नैक्स बनाएंगे जो कि बच्चों को काफ़ी पसंद आता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी, बहुत ही कुरकुरा लगता है। तो चलिए फिर देर न करते हुए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसे बनाने के लिए गैस चूल्हे पर फ्राई पैन रख के 1 चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो 1 चम्मच जीरा ऐड करेंगे, 1 चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद एक कद्दूकस किया हुआ आलू डाल देंगे। तो आलू का छिलका उतार के हमने आलू को पील कर लिया था, अच्छे से धो के उसको ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेना है और अच्छे से धो के इसका एक्स्ट्रा जो पानी है वो निचोड़ लेना है, तब इसमें डालना है। स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर रहे हैं, आप लोग अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लीजिएगा। फिर उसको अच्छे से चला लेंगे। चलाते हुए इसे अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पे हम मीडियम या हाई फ्लेम करके अच्छे से भूनेंगे। आलू जो है बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, तो ये भूनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बहुत ही फटाफट से भून जाता है। अब यहाँ पे आलू जो है हमारा 50% से ज़्यादा जो है पक चुका है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम 1 गिलास से थोड़ी सी कम पानी ऐड कर रहे हैं और आलू पानी में अच्छा सा उबाल आने देंगे। जब अच्छा सा उबाल आ जाए, यहाँ पे देखिए बढ़िया से उबाल आ रहा है, तो अब हम इसमें डाल देंगे 1 कप सूजी। तो यहाँ पे सूजी जो है वो थोड़े से बारीक वाला ही लीजिएगा लो, नहीं तो मोटे वाले सूजी को ना मिक्सी के जार में डाल के उसको थोड़ा सा पीस के तब लीजिएगा, जिससे कि हमारा नाश्ता बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। अब इसको हमें अच्छे से भूनते हुए पका लेना है और जब ये अच्छे से पक जाता है तो गैस कढ़ाई का जो तला है वो छोड़ने लग जाता है और बहुत ही बढ़िया से पक के और चिपकना बंद हो जाता है। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पे पकाना है और ये बहुत ही फटाफट से बनता है। और यहाँ पे हमारा डो जो है बहुत ही बढ़िया से पक चुका है। अब इसको हमें उतार के ठंडा कर लेना है। थोड़ा सा, थोड़ा सा गर्म रहे तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अब इसे हमें ट्रांसफ़र कर लेना है एक बाउल में और इसको अच्छे से गूँथना है। थोड़ा सा हम हाथों में कुकिंग ऑयल डाल लेंगे ताकि हमारा डो जो है वो चिपके नहीं। तो हाथों में कुकिंग ऑयल डाल के तब इसको अच्छे से मसल मसल के गूँथ लेना है ताकि इसमें कोई भी हम नाश्ता बनाएं तो क्रैक्स ना पड़े। तो यहाँ पे हम चकला लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल देंगे और इसको अच्छे से इसके ऊपर बड़ा सा लोई बनाएंगे और इसको अच्छे से हमें बेल लेना है फैलाते हुए। तो यहाँ पे हम चकले बेलन का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप चाहे तो इसे हाथों से भी अच्छे से फैला सकते हैं, लेकिन चकला बेलन से हम इसको बेल ले रहे हैं। जितना बड़ा ये बेल जाए उतना बड़ा हम इसको बेल लेंगे।
और ये जो है थोड़ा सा क्रैक्स आ रहे हैं, तो इससे जो हमारा nashta जो है बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे हमने इसको बेल लिया है और जितना हमारा चकला है उतने बड़े हमने बेला है। अब किनारे से थोड़ा सा इसको हम काट देंगे ताकि जो भी शेप जो है वो थोड़ा सा अच्छा आ जाए और देखने में हमारा nashta जो है वो बेकार ना दिखे। तो इसको हमें थोड़े से पतले पतले स्लाइसेस में काटने हैं, 2 से 3 इंच के बराबर में। तो देखिए कैसे हम काट रहे हैं। इसी तरीके से हमें पतले पतले इसको काट लेना है। तो यहाँ पे हमने काट लिया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो एक पीस हम निकाल के जो भी किनारे थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है इसको हम थोड़ा सा सेट कर देंगे ताकि हमारा nashta जो है वो देखने में सुंदर दिखे। अब हम गैस चूल्हे पे फ्राई पैन में तेल रख देंगे। तेल जब बढ़िया से गर्म हो जाए तो एक एक करके हम इस नाश्ते को इसमें डालते जाएंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तेल बढ़िया सा गर्म होना चाहिए और डालते हमें अचानक से पलटना नहीं है। एक बार में जब एक तरफ पक जाए तब हम इसको पलटेंगे, नहीं तो ये टूट भी सकते हैं क्योंकि लंबे हैं और पतले हैं। तो इसको हम चाकू की मदद से या चम्मच की मदद से पलटेंगे, ज़्यादा इसको छेड़छाड़ नहीं करना है। वैसे एक तरफ क्रिस्पी हो जाने के बाद ये बहुत ही बढ़िया से इसको हम पलट पाएंगे। तो यहाँ पे हम सभी नाश्ते को दूसरी तरफ पलट के और दूसरी तरफ भी बढ़िया से क्रिस्पी फ्राई कर लेना है। आप इस स्नैक्स को ऐसे बना के भी स्टोर करके रख सकते हैं 4 से 8 दिन के लिए, और जब भी मन करे तब फ्राई करके आप इसे खा सकते हैं, या फ्राई करके भी आप इसे रख सकते हैं, थोड़ा सा गर्म करके इसको फिर से खा सकते हैं। यहाँ पे हमारे nashta जो है बन चुका है, हमने प्लेट में सर्व कर लिया। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी इस तरीके से बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।